नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल पर। दोस्तों आज हम आपके लिए लेकर आए हैं आपका जो rajasthan board एग्ज़ाम होने वाला है 2023, उसके लिए हिंदी का एक ऐसा पेपर लेकर आए हैं जो कि आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। दोस्तों अगर आपको भी rajasthan board क्लास 10 के हिंदी के पेपर में 80 में से दोस्तों अच्छे नंबर लाने हैं तो वीडियो को आपको पूरा कंप्लीट देखना है, एंड तक आपको देखना है, बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है। एंड जिसने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है वह सब्सक्राइब कर लें, नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर लें, जिससे कि आपको rajasthan board क्लास 10 के सभी पेपर आपको जो है मिल सकें। चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। तो यहाँ पर आपका जो पेपर है वो कुछ इस प्रकार से आने वाला है। यहाँ पर पहले आपको कुछ जो है जनरल इंस्ट्रक्शंस दे रखे हैं। अब की बार आपका जो पेपर है वो 3 घंटे और 15 मिनट का होने वाला है, तो आप इनको आराम से देख सकते हैं। यहाँ पर आपके सामने देखिएगा जो पहला प्रश्न है सेक्शन ए का, खंड अ का जो प्रश्न दे रखा है। पहला प्रश्न है कि निम्नलिखित अपठित गद्यांश को पढ़कर पूछे गए प्रश्नों के उत्तर देना है। यानी कि यह ऐसा गद्यांश है जो आपने पहले शायद ही पढ़ा होगा, अपठित गद्यांश है। जैसे दे रखा है जयशंकर प्रसाद जी काशी के सुंगनी साहू के प्रतिष्ठित घराने में उत्पन्न हुए थे। मतलब यहाँ पर क्या है, जयशंकर, जयशंकर प्रसाद जी के बारे में दे रखा है, उनका, उनके बारे में, उनके व्यक्तित्व के बारे में, या फिर उनकी जो भी रचना है उन, उनके बारे में उनके दे रखा है। तो यहाँ पर पहला सवाल आपके सामने पूछा है। पहले आप या तो इस पैसेज को पहले अच्छे से पढ़ लें, क्योंकि उन, उन्हीं के रिगार्डिंग आपके जो क्वेश्चंस दे रखे हैं। फर्स्ट क्वेश्चन दे रखा है, सारे जो एक एक नंबर के प्रश्न आपके यहाँ पर होने वाले हैं। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ प्रश्न पहला पूछा है कि उपरोक्त गद्यांश का जो उपरोक्त यानी कि गद्यांश का जो ऊपर लिखा हुआ गद्यांश है उसका उचित शीर्षक यानी उसका जो शीर्षक क्या हो सकता है उसका टाइटल पूछा है। तो आपको पता है दोस्तों शीर्षक यहाँ पर देखो, यहाँ पर किसके बारे में दे रखा है, तो ये देखो जयशंकर प्रसाद के बारे में दे रखा है। तो option C is the correct answer to this question. Next question था कि प्रसाद जी संबंधित थे, किससे संबंधित थे, तो यहाँ पर आपके सामने जो फर्स्ट लाइन दे रखी है कि जो है वह सुंगनी साहू की यानी कि प्रतिष्ठित घराने में से उत्पन्न थे। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर फर्स्ट जो है करेक्ट आंसर होने वाला है। तो बहुत सिंपल पैसेज है, कोई दिक्कत नहीं होने वाली। अगर आप इस पैसेज को पढ़ेंगे तो आप इजीली इसके आंसर कर पाएंगे। अगला क्वेश्चन दे रखा है कि प्रसाद जी ने सर्वप्रथम कौन सी भाषा में कविता लिखी थी, तो उनकी कविता लिखी जो है ब्रज भाषा के अंदर लिखी थी। ऑप्शन बी करेक्ट आंसर होने वाला है। चौथा प्रश्न दे रखा है कि निम्नलिखित में से कौन सी रचना जयशंकर प्रसाद जी की है, तो आप इस पढ़ेंगे तो ये देखो आंसर जो है इनकी हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन दे रखा है कि जयशंकर प्रसाद जी ने छायावाद का बीजारोपण किस रचना में किया था, तो ये रचना कौन सी हो जाएगी उसके बारे में आपको बताना, तो ये झरना हो जाएगी, ऑप्शन नंबर ए इसका आंसर हो जाएगा। उसके बाद में दूसरा प्रश्न आपके सामने दे रखा है जो कि 6 से लगाकर 10 तक होने वाला है। ये है कि निम्नलिखित अपठित काव्यांश है। पहले आपके सामने अपठित गद्यांश था, अब आपके सामने काव्यांश है, तो इन काव्यांश को पढ़कर इसके प्रश्न गए प्रश्नों के उत्तर आपको यहाँ पर देने हैं।
उससे पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आपने अभी तक टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं कर रखा है तो आप टेलीग्राम चैनल को भी अभी ज्वाइन कर लीजिएगा, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। वहाँ पर इसके पीडीएफ वगैरह आपको जो है प्रोवाइड करा दिए जाते हैं, या फिर मैं आपको तरीका बताता हूँ जहाँ से आप इसकी पीडीएफ आसानी से दोस्तों डाउनलोड कर पाएंगे। तो इसकी पीडीएफ आपको डाउनलोड करने के लिए सिंपली आपको गूगल ओपन करना है, गूगल या क्रोम ब्राउजर, एंड यहाँ पर आपको सर्च करना है R N study Masala dot com. क्या सर्च करना है? R N study Masala dot com. ये आप गूगल पर लिखेंगे। गूगल पर लिखने के बाद इस प्रकार का इंटरफेस आ जाएगा। एंड यहाँ पर दोस्तों आप N C E R T class 10 के दोस्तों नोट्स वगैरह सब कुछ यहाँ पर डाउनलोड कर पाएंगे। तो फर्स्ट लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है इसका आर एन स्टडी मसाला का, जहाँ से आप पेपर वगैरह डाउनलोड कर पाएंगे। तो लिंक इन डिस्क्रिप्शन बॉक्स अभी विजिट करें आर एन स्टडी मसाला पर। तो हमारा क्वेश्चन जो है यहाँ पर था, जैसे यहाँ पर दे रखा है, ये एक आपका काव्यांश दे रखा है जो कि 5 नंबर के क्वेश्चन इससे बनने वाले हैं। तो देखिए, अपूर्व चलने के बटोली, बटोही बाट की पहचान कर ले, हे अनिश्चित किस जगह पर सरित गिरी गैवर मिलेंगे। तो ये देखो, ये यहाँ पर आपके सामने दे रखा है, आप पहले इन्हें पढ़ लें। तो यहाँ पर फर्स्ट क्वेश्चन देखो, यहाँ पर आपको पूछा है कि इसका शीर्षक बताना है, यानी कि शीर्षक से संबंधित दो प्रश्न आपके एग्जाम में पूछे जाने वाले हैं। तो ये पथ की पहचान की गई है, यानी रास्ता है उसकी पहचान के बारे में, उसके संबंध में क्वेश्चन बनाए गए। अगला क्वेश्चन दे रखा कि बटोही, देखो बटोही का जो अर्थ क्या हो, देखो बटोही का अर्थ क्या होता है इसके बारे में, देखो बटोही का जो अर्थ होता है ना वह यहाँ पर आपको बताना है। तो ये वाला सवाल आपके सामने पूछा गया है। तो बटोही का जो अर्थ होता है वो क्या दोस्तों, वह होता है अपना यहाँ पर पथिक होता है। Option number a correct answer होने वाला है। सुमन का देखो, सुमन का पर्यायवाची यानी कि इसके जो सिनोनिम्स हैं वो यहाँ पर आपको बताने हैं। तो सुमन के पर्यायवाची शब्द आपको बताने हैं, ठीक है। तो सुमन के क्या होता है दोस्तों, ये आपको ईजिली पता ही है, फूल है, पुष्प है, प्रसून है, ये हमारा आंसर दोस्तों होने वाले हैं। सो अगला क्वेश्चन देगा कि उच्च यानी इस काव्यांश में कौन सी शब्द शक्ति का प्रयोग, देखो शब्द शक्ति कौन सी है, तो यहाँ पर जो है लक्षणा शब्द शक्ति का जो प्रयोग किया गया है, तो ये सिंपल होने वाला है। प्रस्तुत काव्यांश में कंटकों के शर का, देखो कंटकों के शर से क्या आशय है, इसका मीनिंग क्या निकलता है। कंटकों के शर का मतलब होता है कि इसका मतलब होता है दुख, है ना। तो ऑप्शन ए आंसर करेक्ट है। फिर ये अलग देखा है ना, इलेवेंथ और ट्वेल्थ वाला क्वेश्चन है वो थोड़ा अलग है, यानी इस, इस काव्यांश से रिलेटेड नहीं है, अलग तरह का क्वेश्चन है। उन्मेष शब्द देखो, उन्मेष का क्या अर्थ होता है, देखो उन्मेष का जो अर्थ होता है वह होता है दोस्तों प्रकाश भी होता है, लाइट होता है, प्रकाश है ना, उजाला भी होता है, दीप्ति भी होता है, यानी कि कहने का मतलब है कि उपरोक्त सभी इसका करेक्ट आंसर होने वाला है। जॉर्ज पंचम की नाक कहानी, देखो जॉर्ज पंचम की जो नाक है ना वो कहानी क्या है, कैसी कहानी है, तो वह एक दोस्तों सैरकैज्म है, यानी एक व्यंग्यात्मक कहानी है, यानी कि ये आंसर जो है करेक्ट होने वाला है। फिर दूसरा प्रश्न दे रखा है जिसमें आपका जो है ये सारे क्वेश्चंस दोस्तों आप देख सकते हैं, इसीलिए बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। यहाँ पर जो है रिलेटेड है किससे, यहाँ पर आपके खालिस्तान जो फिल इन the blanks वाले क्वेश्चन है वो पूछे गए हैं, जो कि यहाँ पर एक एक नंबर के प्रश्न होने वाले हैं। तो पहला प्रश्न है कि गाय, आदमी, पुस्तक आदि शब्द कौन सी संज्ञा, देखो गाय, आदमी और पुस्तक, मतलब ये आदमी है, लेकिन ये किसकी बता रहा है, ये देखो ये किसी जाति का बता रहा है ना, तो यहाँ पर अगर मैं जाति, ठीक है दोस्तों, ये क्या हो जाएगा, जाति है ना। यहाँ पर ये किसके बारे में कहा है, ये दोस्तों अपनी जातिवाचक है दोस्तों, क्या है, जातिवाचक संज्ञा, ठीक है, जातिवाचक। तो यहाँ पर काम नहीं कर रहा आपका जो मार्कर है थोड़ा बहुत, तो जातिवाचक संज्ञा के क्या है, एग्जाम्पल्स है, उसके उदाहरण है, समझ गए। यानी कि जातिवाचक संज्ञा को बोध करते हैं, उसको उसको संबोधित करते हैं। देखो यहाँ पर आदमी है भाई, आदमी तो कोई भी हो सकता है। अगर मैं यहाँ पर आदमी का किसी का नाम लिखता, जैसे मैंने यहाँ लिखता राम, अगर मैं लिखता राम या फिर मैं लिखता कोई श्याम, तो देखो राम क्या है, राम एक जातिवाचक नहीं होगा, राम क्या है, एक यहाँ पर जो व्यक्तिवाचक होगा, यानी इंडिविजुअली किसी का नाम बता रहा है तो वह जातिवाचक होगा। अब पुस्तक, देखो पुस्तक तो बहुत सारी हो सकती है, लेकिन आपको एक शब्द मिल गया पुस्तक, तो पुस्तक क्या एक जाति को बोध कर रहा है। अगर मैं पुस्तक का नाम लेता यहाँ पर मैं लिखता हिंदी, तो हिंदी क्या है, एक अपनी व्यक्तिवाचक संज्ञा हो सकती है। जैसे मैंने कहा हिंदी की कोई पुस्तक नाम लिख दो, जैसे कि आ, हिंदी कोई नवीन व्याकरण वगैरह हो तो उसका स्पेशली जो है नाम होता है तो व्यक्तिवाचक होती है, लेकिन इसका जो यहाँ पर जो है जातिवाचक संज्ञा का बोध कराया रहा है। जिस सर्वनाम का प्रयोग आ, उस देखो जिस सर्वनाम का प्रयोग किसके लिए होता है उससे प्रश्न, देखो प्रश्न जो क्वेश्चन मार्क वाला जो प्रोनाउन है उसे क्या है कि जिसमें प्रश्न पूछने के लिए ना, जिसमें प्रश्न पूछने के लिए होता है, फॉर आस्किंग फॉर आस्किंग क्वेश्चंस, जिस जिस सर्वनाम का उपयोग प्रश्न पूछने के लिए होता है उसे प्रश्नवाचक सर्वनाम कहते हैं। ऐसा सब जो संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बताते हैं उसे क्या कहते हैं, उससे सर्वनाम कहते हैं। सॉरी, ऐसा जो संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बताते हैं उसे क्या कहते हैं, उसे कहते हैं विशेषण। अब ये हो जाएगा आंसर। अगर आपको पता कि ऐसे शब्द जो विशेषण की विशेषता बताते हैं उसे क्या कहते हैं, उसे कहते हैं विशेष्य। तो ये ध्यान रखना, यानी कि जो है संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बताते हैं उसे कहते हैं विशेषण, और जो विशेषण की विशेषता बताते हैं उसे बोलेंगे विशेष्य। ठीक है, ध्यान रखना। अविकारी शब्द ही क्या कहलाते हैं, ये अपने अवयव भी कहते हैं, इसे जो है अवयव भी कहते हैं, जो अपने लिंग वचन कारक या फिर किसी से भी जो है अपना जो परिवर्तन नहीं होते हैं। अनुज शब्द देखो, अनुज में कौन सा उपसर्ग, देखो अनुज में जो है उपसर्ग, देखो अनुज तो इसमें जो अनु उपसर्ग है, देखो उपसर्ग क्या होता है, किसी भी शब्द के आगे लगते हैं और जो प्रत्यय होते हैं ना वो प्रत्यय जो है पीछे लगते हैं। मानवता में जो मूल, देखो मानवता तो मानव में जो मूल शब्द है ना वो कौन सा हो जाएगा, वो हो जाएगा मानव। ठीक है, तो यहाँ मानव हो जाएगा करेक्ट आंसर। ठीक है दोस्तों, चलिए अगला क्वेश्चन दे रखा है यहाँ पर, निम्नलिखित निम्नलिखित लघु अति लघुतर प्रश्नों के उत्तर आपको जो है कम से कम बीस शब्दों में इसके आंसर देने हैं। व्यंजन संधि की परिभाषा दोस्तों, लगभग आपको जो है बीस शब्द में आंसर देना। देखो व्यंजन संधि क्या होती है, व्यंजन संधि का मतलब होती है कि व्यंजन का अगर मेल है ना वो आप स्वर से करा रहे हैं या व्यंजन से करा रहे हैं, तो यहाँ पर जो है उसमें व्यंजन संधि होती है। तो व्यंजन देखो संधि के बारे में आपको बताना, संधि कितने प्रकार की होती है, तीन प्रकार की होती है, स्वर संधि, व्यंजन संधि और विसर्ग संधि। स्वर संधि में पांच होते हैं भेद, जैसे अयादि संधि, गुण संधि, वृद्ध संधि, अयादि संधि और यण संधि, पांच प्रकार के हैं। फिर व्यंजन है, फिर विसर्ग है, तो इसके बारे में ध्यान रखना। तत्पुरुष समास के कोई दो एग्जाम्पल्स आपको बताने हैं, ठीक है।
तत्पुरुष समास बताना है। फिर काट का उल्लू होना, इसका मतलब क्या है, इसका मुहावरे का अर्थ बताना, यानी कि एक ही नंबर वाले क्वेश्चन बने। इसका मतलब होता है बहुत मूर्ख आदमी है ना। अब इसका पूरा सॉल्यूशन अगर आपको चाहिए, इस पेपर का पूरा संपूर्ण सॉल्यूशन चाहिए तो मैं आपको टेलीग्राम पर डाल दूंगा, तो टेलीग्राम चैनल को एक बार ज्वाइन कर लेना, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा। जैसी करनी वैसी बनी, इसका आपको अर्थ बताना है। यतीन्द्र मिश्र जो है इसका जन्म, देखो इसका जन्म मैं आपको बताऊँ ना, जन्म लगभग हुआ था पंद्रह उन्नीस सौ सेवेंटी के अंदर, उन्नीस सौ सतहत्तर के अंदर हुआ था। और ये बारह अप्रैल है ना, बारह अप्रैल को हुआ था इनका जन्म। और एक मतलब इनका जो है यूपी के अंदर हुआ, ठीक है। महावीर प्रसाद ने क्या तर्क दिए, स्त्री शिक्षा का समर्थन किया। बहुत सारे क्वेश्चन बने, जैसे ये ये आपकी किताब वाले क्वेश्चन है, जिसको ध्यान रखने, ठीक है। दो नंबर यहाँ तो प्रश्न है, नंबर प्रश्न है, ठीक है, ये आप देख लेना, आप बहुत ईजी क्वेश्चन है, कोई दिक्कत नहीं, एक एक नंबर के होने वाले। फिर आता है आपका सेक्शन नंबर बी, खंड ब आता है, जिसमें जो है श्री कृष्ण की जो बाल लीला है, बाल सॉरी माता का अंचल पाठ के बाल स्वभाव की आपको विशेषता का क्या पता चलता है, ये सारे क्वेश्चन दे रखे हैं। जैसे यहाँ पर दुलारी का परिचय जो है टुन से कहाँ और कैसे प्राप्त हुआ है, काल के आधार पर क्रिया के भेदों को वर्णन करना है। भाई काल के आधार पर क्रिया जो तीन प्रकार की होती है, भूतकाल, वर्तमानी काल और भविष्य काल के बारे में बताना है। गोपियों ने उद्धव की बड़भागी क्यों बताया है, उद्धव को बड़भागी क्यों बताया गया है, इसके बारे में आपको बताना है। तो सारे क्वेश्चन इजीली आप कर सकते हैं, दो दो नंबर के सभी क्वेश्चन होने वाले हैं। संस्कृति क्या है, अपने शब्दों में इसका वर्णन करना है, संस्कृति के बारे में आपको बताना है। ओके दोस्तों, और यहाँ पर एक क्वेश्चन जो पूछा गया था, देखो यहाँ पर ये वाला सवाल इंपॉर्टेंट है, सूरदास का जीवन परिचय बताना है और राम वृक्ष बेनीपुरी का जीवन परिचय एवं कृतित्व संक्षेप में लिखना है। देखो यानी जो है लेखक परिचय है और आपके जो है लेखक परिचय और व्यक्तित्व परिचय आपके सामने बताया गया है। देखो हमेशा इसमें क्या है, क्या ध्यान रखना कि लेखक हो या आ, किसी भी कवि का उसका परिचय बताना हो तो हमेशा उसमें ध्यान रखना एक चीज़ इंपॉर्टेंट है, उनका जन्म कब हुआ और कहाँ हुआ, और दूसरी उनकी जो रचनाएं हैं ना, महत्वपूर्ण उनकी जो रचनाएं हैं उनके बारे में लिखोगे तो आपको नंबर मिल जाएंगे, दो नंबर तो कम से कम आपको मिल जाएंगे, ठीक है दोस्तों। फिर आपका जो सेक्शन सी आता है, खंड स आता है, उसमें देखिएगा निम्नलिखित पठित ये आपका किताब वाले जो है एक अध्यांश दे रखा है, इसका जो है क्या करना है, सप्रसंग व्याख्या करनी है। ये आपका अत्व वाला दे रखा है। देखो सप्रसंग व्याख्या क्या करना पड़ेगा, पहले लिखना पड़ेगा आपको इसका प्रसंग, क्या लिखना पड़ेगा, प्रसंग। प्रसंग में क्या है कि ये हमारे पाठ्य पुस्तक, फिर उसका नाम लिखोगे, फिर आपको लिखना है कि ये कौन से चैप्टर से ले रखी है, इसके लेखक कौन है या फिर इसके कवि कौन है, उसके बाद आप व्याख्या आप लिखोगे व्याख्या, ठीक है। तो व्याख्या लिखोगे तो आपको नंबर पूरे मिलने के चांसेस रहेंगे, ठीक है दोस्तों। तो आप दोनों में से एक कर सकते हैं। फिर ये आपका दे रखा है तीन नंबर का, देखो निम्नलिखित पठित पद्यांश दे रखा है, इसकी सप्रसंग व्याख्या करनी। तो तीन नंबर देखो ये एक, देखो तीन नंबर एक प्लस दो is equal to three marks. अब देखो एक नंबर किसका है, एक नंबर तो आपका है सब यानी कि प्रसंग का, यानी चैप्टर कहाँ किस चैप्टर से लिया गया है, और दो नंबर रहने वाले इसका व्याख्या करनी है ना, तो इस इसका ध्यान रखें, ये अथवा वाला सवाल आपके सामने एग्जाम में पूछा जा सकता है। फिर यहाँ पर देखो ये जो है आप देख सकते हैं, बादल गरजो घर घर घोर गगन, धराधर ओ, ये सारे देर को पढ़ो अच्छे अच्छे तरीके से। लक्ष्मण और परशुराम के मध्य हुए संवाद, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। देखो ये जो क्वेश्चन है ना वह 2018 का जो एग्जाम हुआ था उसमें डायरेक्टली देखने को बना था, है ना। आत्मकथा कविता के मूल भाव का विस्तार प्रकाश डालना है, तो ये अतो वाला सवाल है, तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। जो तुलसीदास जी का क्वेश्चन है। नेताजी का चश्मा आपके दे रखे पाठ जो सेनानी ना होते हुए चश्मे वाले को लोग कैप्टन क्यों कहते थे। उसके बाद देखो खंड द आता है। खंड द के अंदर जो है चार चार नंबर के प्रश्न होने वाले हैं। इक्कीसवां प्रश्न जो है कम से कम आपको जो है लगभग तीन सौ से तीन सौ साढ़े तीन सौ शब्द में जो है सार गर्भित निबंध लिखना है। और निबंध आप देखो मातृभाषा का महत्व इसके बारे में अलग अलग दे रखे हैं। सबसे पहले देखो आपको निबंध जो है चार या पाँच पॉइंट आप बना सकते हैं। अब यहाँ पर आपको ऑल आपको देखो पहले क्या था कि ये आपको मन से बनाने पड़ते थे, है ना। जैसे प्रस्तावना है, पहले लिख पहले हम लिख लिखते थे प्रस्तावना, उसके बाद लिखते हैं उपसंहार। अब आपको चार नंबर का तो चार इस पर आप कुछ भी लाइन लिखोगे तो नंबर मिल जाएंगे। तो अब की बार देखो सोने पे सुहागा है ना, यानी कि और भी आपको बढ़िया मिलने लगा है। मेरा प्रिय नेता या फिर मेरी अविस्मरणीय यात्रा। फिर देखो राजस्थान के मेले कौन कौन से मेले हैं उसके बारे में आप लगा सकते हैं। फिर देखिएगा स्वयं को आदर्श नगर, यहाँ पर आपको दे रखा है एक निमंत्रण पत्र, एक इनविटेशन लिखना है, जो कि अथवा वाला सवाल आपके सामने दे रखा है, ठीक है। यहाँ पर आप प्रार्थना पत्र लिख सकते हैं, कि या फिर आप निमंत्रण लिखें या तो आप इसमें प्रार्थना पत्र लिखें, जो चार नंबर का होने वाला है। दोनों में से एक करना रहेगा। ऐसा नहीं कि भी आप दोनों कर दो, अगर दोनों कर दोगे तो कोई भी नंबर आपको नहीं मिलने वाला है, ठीक है। इस चीज़ का ध्यान रखना। यानी टोटल जो है तेईस क्वेश्चन आने वाले हैं। फिर तेईसवां प्रश्न है, यहाँ पर आप पूछे गए थे कारपेट की बिक्री हेतु एक आपको विज्ञापन लिखना है, यानी कि एक एडवर्टीजमेंट लिखना है जो कि चार नंबर का होने वाला है। या फिर आप अथवा वाला प्रश्न दे रखा है, यहाँ पर जो है एस यू पी डब्ल्यू जो कार्यक्रम है, जो शिविर है, जो स्काउट कैंप लगा हुआ है, उसमें यहाँ पर कैंप के अंदर आप सॉरी कैंप है ना, कैंप में क्या लिखना है, एक आपको बिक्री हेतु एक विज्ञापन, यानी ध्यान रखना दोस्तों विज्ञापन से सवाल बनेगा ही बनेगा। ऐसा नहीं है कि आप विज्ञापन को जो का एडवर्टाइज एडवर्टीजमेंट है, ठीक है, उसके बारे में सवाल आपके साथ बन सकते हैं। तो चार नंबर का क्वेश्चन जो होने वाला है, अब ये तो करना ही करना है, ठीक है दोस्तों। एडवर्टीजमेंट आपको सीखना ही सीखना है। या फिर आप दोस्तों निमंत्रण और जो प्रार्थना पत्र है उनमें से एक आप कर सकते हैं, बल्कि जो है निमंत्रण जो है आपको जो है विज्ञापन तो करना ही रहेगा। मतलब टोटल जो नंबर ऑफ क्वेश्चन है वो ट्वेंटी थ्री है, यानी तेईस प्रश्न आपके जो एग्जाम में आने वाले हैं। और तेईस प्रश्न को किस तरीके से आप जो टाइम मैनेजमेंट करते हुए उसको क्वेश्चन को करने हैं, ठीक है दोस्तों। तो बहुत इंपॉर्टेंट पेपर है। आप टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेना, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पार्ट मिल जाएगा। तो वीडियो चलिए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करें, जिससे कि rajasthan board क्लास टेंथ के ऐसे ही प्रश्न आपको जो है सबसे पहले जो है मिल सके। दोस्तों हमने जो है इंग्लिश के और इंग्लिश के, साइंस के एंड साथ ही में दोस्तों आपके लिए मैथमेटिक्स की क्लास भी लेकर आ चुके हैं, तो आप उन्हें भी देख सकते हैं, ठीक है। आप प्लेलिस्ट में जाकर आप चेकआउट कर सकते हैं। और भी कोई डाउट है नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर से बताइएगा। तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करें। तो दोस्तों फिर मिलेंगे आप सभी से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद और।